ओम नमः शिवाय। Namsaskar Doston, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Vrat Tyohar Totke। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। हिंदू धर्म के पावन महीने सावन की शुरुआत इस बार 2020 में 6 जुलाई को हो रही है। सावन की शुरुआत हो रही है सोमवार से और सावन का महीना जो कि 3 अगस्त को खत्म होगा उस दिन भी सोमवार ही पड़ेगा। तो दोस्तों, बहुत ही अद्भुत संयोग है इस बार सावन महीने में। सावन महीने में इस बार शुरुआत और अंत दोनों ही सोमवार के दिन से हो रहा है, जो कि भगवान शिव भोलेनाथ का ही दिन है। बहुत ही अद्भुत संयोग और पूजा आराधना विशेष तौर पर सावन महीने में सोमवार के दिन ही होती है। भगवान भोलेनाथ के जो भी भक्त होते हैं वो सावन महीने में उनकी विशेष कृपा के लिए उनकी विशेष पूजा आराधना अर्चना करते हैं। पूरे देश में अगर हम श्रावण मास की बात करें तो शिव मंदिरों में भक्तों का तांता लगा रहता है, कांवड़िया कांवड़ लेके निकलते हैं। लेकिन इस बार हालांकि स्थिति कुछ और रहेगी, क्योंकि इस बार जिस तरीके से कोरोना के दौर से हम गुजर रहे हैं, संकट की घड़ी है और बाहर जाना अनलॉक 1 में भी मुश्किल ही है। खासतौर पर कांवड़ जैसी यात्राएं तो इस बार ठीक ढंग से जैसी होती है हर साल नहीं हो सकेगी। लेकिन दोस्तों, भगवान के भक्तों की आस्था और उनमें उनका विश्वास वो थोड़े ही कम होने जा रहा है। जो श्रावण का महीना है वो शिव भक्ति से सराबोर होता है। जो भी भक्त सच्ची भावना से भगवान शिव की पूजा करते हैं, ऐसा माना जाता है क्योंकि श्रावण भगवान शिव का महीना है। भगवान अपने भक्तों पर विशेष कृपा बरसाते हैं इस महीने में, इसीलिए उनकी विशेष पूजा अर्चना भक्त भी करते हैं। तो दोस्तों, इस बार बहुत ही अद्भुत संयोग, 5 सोमवार के व्रत सावन महीने में पड़ेंगे। वो तिथियां भी मैं आपको बता दूं, 6 जुलाई को पहला दिन, अ, सावन का और सोमवार का दिन। इसके बाद 13 जुलाई को सोमवार का व्रत पड़ेगा, 13 जुलाई के बाद पड़ेगा 20 जुलाई को, फिर 27 जुलाई को और 3 अगस्त सा, अ, सावन महीने का जो समापन होगा, रक्षाबंधन का त्योहार, पूर्णिमा की तिथि, उस दिन भी सोमवार। तो ये 5 सोमवार के व्रत इस बार श्रावण मास में पड़ने वाले हैं और जो भी भक्त सच्ची, अ, आस्था से भगवान भोलेनाथ की पूजा करते हैं उसकी सभी मनोकामनाएं भगवान भोलेनाथ पूरी करेंगे। दोस्तों, सोमवार के व्रत को शास्त्रों में माना गया है कि 3 तरीके के होते हैं। सोमवार का व्रत होता है सावन का सोमवार, सोलह सोमवार और सौम्य प्रदोष व्रत। ये तीनों ही व्रत भगवान भोलेनाथ की आराधना के लिए करते हैं उनके उपासक, उनको खुश करने के लिए और अपनी मुंह मांगी मुरादों को भगवान भोलेनाथ से पूरी करवाने के लिए। आपको बता दें कि सावन से अगर कोई भी चाहता है सोमवार व्रत शुरू करना तो वो कर सकते हैं। बहुत ही शुभ होता है सावन महीने से सोमवार के व्रत की शुरुआत। सावन महीने से आप 16 सोमवार भी कर सकते हैं। पहले सोमवार से अगर आप शुरू करें, इसे आगे कंटिन्यू करके आप 16 सोमवारी व्रत भी सावन महीने में शुरू करके कर सकते हैं। आप प्रदोष व्रत अगर पहली बार शुरू करना चाहते हैं तो भी आप सावन महीने से शुरू करें, बहुत ही उत्तम मास होता है ये और शुरू करना व्रत का, खास तौर पर सोमवारी व्रत का बहुत ही अच्छा माना जाता है। ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत खास है दोस्तों जो पहली बार सावन के सोमवार व्रत करने जा रहे हैं, जो पहली बार 16 सोमवार के व्रत करना चाहते हैं या जो पहली बार प्रदोष व्रत करने की इच्छा रखते हैं, तो वो वीडियो जरूर देखें, अंत तक देखें। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की जानकारियां मैं आपके लिए हर रोज लेकर आती हूं, जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको बता दें, सोमवार व्रत करने की विशेष नियम होते हैं, विधि होती है। हालांकि जो पहले से करते आ रहे हैं लोग उनको तो पता है, लेकिन जो पहली बार करेंगी, मेरा ये वीडियो उन लोगों के लिए ही है जो पहली बार इस बारी 16 सोमवार या सोमवार व्रत सावन में शुरू करने वाले हैं। आपको करना क्या है, 16 सोमवार व्रत या सोमवार व्रत अगर आप शुरू कर रहे हैं तो सबसे पहले जो विधि होती है वो आमतौर पे सभी व्रतों की जैसी होती है। सोमवार के व्रत में ऐसा माना जाता है ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए, सुबह स्नान ध्यान आदि करके आप पूजा आराधना में जुटे, भगवान भोलेनाथ को आप खुश करने की जो भी जिस तरीके से आराधना करना चाहते हैं करें, और उसके लिए कुछ खास सामग्री की भी जरूरत होती है। आपको इस पूजा को करने से पहले भगवान शिव की एक प्रतिमा लानी होगी। शिव की मूर्ति अगर घर में है या कोई फोटो है, आप उनके साथ भी कर सकते हैं सोमवार का व्रत। आपको इसमें जो वस्तुएं चाहिए भगवान के भोग के लिए, बाकी फूल धूप दीप नैवेद्य ये तो आप लाएंगे, लेकिन शिव प्रिय चीजें ये बहुत जरूरी है सोमवार व्रत में, जो कि है भांग, धतूरा, बेलपत्र। बहुत ही शुभ होता है, शिव भगवान को बेलपत्र बहुत पसंद है। अगर बहुत ज्यादा ना मिले तो 3 बेलपत्र जरूर चढ़ाएं, लेकिन ये जरूरी है। भभूत अगर आप ला सके तो भभूत चढ़ाए, चंदन, जो भी आपको और चीजें चाहिए वो आप लाएं, लेकिन बेलपत्र, भांग, धतूरा, आक के फूल अगर मिल जाए, मदार के फूल मिल जाए, शिव भगवान को बहुत प्रिय हैं, ये भी चढ़ाएं। तो सोमवार के व्रत के दिन आपको करना क्या है, और आपको ज्यादा से ज्यादा ओम नमः शिवाय शिव मंत्र का जाप करना है। आपको सोमवार व्रत कथा करनी है, आरती करनी है। सोमवार के व्रत में तीसरे पहर तक ही व्रत किया जाता है। तीसरे पहर के बाद आप भोजन कर सकते हैं, तो आपको सुबह से तीसरे पहर तक जाकर भगवान की पूजा आराधना करती रहनी है। उसके बाद आप शुद्ध भोजन आप कर सकते हैं। आपको इस व्रत में कुछ खास नियमों का भी ध्यान रखना है जो कि बेहद ज़रूरी है। वो नियम है, किसी भी व्रत की तरह ब्रह्मचर्य का पालन करना है। एक दिन पहले से ही तामसिक भोजन आपको नहीं करना चाहिए। एक दिन पहले भी आपको बैंगन का सेवन नहीं करना है। तो इस तरह की छोटी-छोटी ये सावधानियां हैं, नियम हैं जो कि आपको सोमवार व्रत में रखने हैं। तो ये तमाम सावधानियों के साथ जो भी नए व्रती व्रत करना चाहते हैं इस श्रावण मास में भगवान भोलेनाथ को खुश करने के लिए वो व्रत जरूर रखें। तो दोस्तों, मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे जरूर बताएं, कमेंट करें। किसी और तरह की जानकारी आपको चाहिए श्रावण मास से जुड़ी, भगवान भोलेनाथ की पूजा आराधना से जुड़ी, वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो देखते रहें, अपने दोस्तों परिवारों के साथ भी शेयर करें और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।